दोसो आज किस विड़ोंस बात करने वाला हूँ Redmi Note 11 स्रीस के स्मार्टफून के बारे में यहाँ पर Redmi Note 11 स्रीस के स्मार्टफून की जो कनफॉर्म लाउंच रेट है वो यहाँ पर 100% आ चुकी है प्लस सबसे बड़ी गुड न्यूस यह कि यह स्मार्टफून देखने में कैसे लगते हैं इने स्मार्टफून की लाइव इमेज क्या है क्या क्यामरा डिजानिंग है क्या फीचर्स है पूरी डिटेल यहाँ पर आचुकी है आपको लाइव इमेज दिखाने वाला हूँ 11 series के smartphone की जो confirm China launch date है वो निकल कर क्या है 28 October 28 October को यह जो smartphone है वो यहाँ पर चाइना में launch होने वाले हैं यह चीज़ यहाँ पर officially confirm हो चुकी है दूसरी चीज़ इसे smartphone की designing क्या है यह smartphone देखने में कैसे लगते है camera की designing क्या है तो फिलहाल आप यहाँ पर इसे smartphone की लाइब इमेज भी देख पा रहा होंगे यहाँ पर आप कह सकते हैं कि Redmi 10 Prime वाली ही camera designing आपको देखने के लिए वे लेगी Redmi Note 11 series के smartphone में और यहाँ पर उसी टाइब का जो camera camera designing हो देखने के लिए मेली है और उसके साथ में smartphone में आपको एक center punch hole display यहाँ देखने के लिए मेलने वाले हैं यहाँ यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे उसके साथ उपर के साइड में आपको 3.5 mm audio jack JBL की speaker आपको देखने के लिए मेलने वाले हैं आपको यहाँ पर noise cancellation mic और उसके साथ में IR blaster जो है वो उपर के साइड में यह सब ही चीज़े देखने के लिए मिल जाएंगी इसमें आपको quad ear cameras देखने के लिए मिलने वाले हैं और 3.5 mm audio jack भी present होगा यह चीज़ यहाँ पर confirm 100% हो चुकी है तो यह पूरी 100% confirm डिटेल है Redmi Note 11 स्रीज के स्मार्टफून के बारे में 28 October को यह smartphone चाइना में लाउंच हो जाएंगे उसके बाद में देखते हैं कि आखिर की special features के साथ में और किस price point पर यह smartphone चाइना में लाउंच होने प्राइस नहीं बल्कि Redmi Note 10 Pro प्लस यह smartphone देखनी के लेमेल वाला चाइना में और यह सबसे हाइस्ट वाला वेरेंट होगा और इसमें आपको 120 वैड का charger देखनी के लेमेल जागा यह चीज़ भी यहाँ पर company के तरफ से 100% officially confirm कर दी गई है तो Redmi Note 11 series के smartphone आ रहे हैं देखते हैं कि यह smartphone कितने special features के साथ में आते हैं कितने नए features के साथ में आते हैं और आखिर इन smartphone की price क्या निकल करके आती है अब आपका क्या opinion है इस smartphone की designing के बारे में आपको इस smartphone की designing कैसी लगी आप इस smartphone को किस price point पर expect कर रहे हैं अपना opinion जरूर से मुझे comment box में comment करके बता दीजेगा दोस्तों यही था वीडियो में अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like करेगा इसके साथ अगर आपने अभी तक channel को subscribe नहीं किया है तो channel को अभी के अभी subscribe कर लिजेगा